हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है हमारे YouTube channel digital tech में। दोस्तों, हम इस video में बात करने वाले हैं कि पैन कार्ड में आप अपने घर बैठे ही किस प्रकार से करेक्शन कर सकते हैं, किस प्रकार से सही कर सकते हैं अपने पैन कार्ड को घर बैठे ही। न्यू प्रोसेस 2024 की इस video में बताने वाला हूं। आपको यदि दोस्तों अपने पैन कार्ड में नाम, डेट ऑफ बर्थ, पिता का नाम, फोटो या फिर दोस्तों सिग्नेचर चेंज करना है तो दोस्तों आप अपने घर बैठे ही किस प्रकार से कर पाएंगे। video को ध्यान से देखिएगा, आसान तरीके से इस video में आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों video को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सबसे पहले देखिए दोस्तों, हमको गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद सर्च करेंगे NSDL। NSDL search करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर में लिखा हुआ है ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन NSDL, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही दोस्तों नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन, नीचे लिख रहा है दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन और कंटिन्यू विथ पैन एप्लीकेशन में। यहाँ पर दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन पे ही आपको रहने देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर है एप्लीकेशन टाइप, देखिए एप्लीकेशन टाइप में आपको दोस्तों थर्ड नंबर पर लिखा हुआ है चेंजेज और correction in existing PAN data, इस पर क्लिक कर देंगे। साइड में दोस्तों लिखा हुआ है कैटेगरी, कैटेगरी पे दोस्तों सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इंडिविजुअल आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइटल सेलेक्ट करना है, जो भी आपका टाइटल है, श्री, श्रीमती, कुमारी, जो भी आपका टाइटल है वो आप यहाँ पर दोस्तों सेलेक्ट करेंगे। मेरे केस में दोस्तों श्री है। उसके बाद दोस्तों आपको last name, first name, middle name fill करना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, ईमेल आईडी फिल करना है, मोबाइल नंबर फिल करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों वेदर सिटीजन ऑफ इंडिया लिखा हुआ है। यदि आप इंडिया के निवासी हैं तो यस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों कैपिटल में पैन कार्ड नंबर फिल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों चेक बॉक्स यहाँ पर बना हुआ है, ये सभी डिटेल दोस्तों मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ।
नीचे चेक बॉक्स बना हुआ है, चेक बॉक्स पर दोस्तों क्लिक करेंगे और सेलेक्ट लैंग्वेज इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैंने इंग्लिश सेलेक्ट किया हुआ है और इंग्लिश सेलेक्ट करने के बाद नीचे लिख रहा है I am not a robot, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है रीसेट और सबमिट, तो हमको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको टोकन नंबर मिल चुका है। टोकन नंबर को आप दोस्तों लिख कर रख लें या स्क्रीनशॉट ले लें, क्योंकि आप यदि साइट से बैक हो जाते हैं या आपकी नेटवर्क चला जाता है तो यहाँ टोकन नंबर आप फिल करके और साइट पर उन्हें पहुंच सकते हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे लिख रहा है continue with PAN application, continue with PAN application पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही दोस्तों नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा।
के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको चार स्टेप में ये पूरा करना है। लिखा हुआ है दोस्तों guideline, personal detail, contact and other detail, document details. यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, तीन। यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है submit digitally digitally through e K Y C. यदि दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं, जो आप चेक बॉक्स बना हुआ है इस पर क्लिक करते हैं तो आपको पेपरलेस सुविधा मिलेगी। यहाँ पर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना होगा। सेकंड नंबर पर दोस्तों लिखा हुआ है सबमिट स्कैन कॉपी। यदि दोस्तों यदि आप यहाँ पर इस चेक बॉक्स पर क्लिक करते हैं तो आपको जैसे आधार कार्ड, पैन कार्ड
फ़ोटो या सिग्नेचर यहाँ पर दोस्तों आप अपना अपलोड कर सकते हैं और इनकी ज़रूरत यहाँ पर पड़ेगी। यदि दोस्तों आप थर्ड पॉइंट पर क्लिक करते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट फिजिकली भेजना होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों मैं सेकंड पॉइंट पर क्लिक करता हूँ। इससे दोस्तों क्या फ़ायदा होने वाला है कि इससे यह फ़ायदा होगा कि आप अपने मन मुताबिक फ़ोटो और सिग्नेचर ला सकते हैं अपने पैन कार्ड पर। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है whether physical PAN card is required. यदि दोस्तों आप फिजिकली पैन कार्ड अपने घर पर मना मंगाना चाहते हैं तो यस पर क्लिक करें, अगर दोस्तों नहीं मंगाना चाहते हैं तो आप नो पर क्लिक करें। मैं सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि आप अपने घर पर फिजिकली पैन कार्ड मंगाएं। यहाँ पर दोस्तों जैसे ही फ़ी एप्लीकेबल पर कर्जा लेके जाते हैं तो आपको फीस की डिटेल यहाँ पर दिखाई देगी। एक सौ सात रुपये आपको यहाँ पर दोस्तों पे करना होगा। नीचे दोस्तों लिखा हुआ है पैन कार्ड नंबर ऑटोमेटिक आपको यहाँ आ जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है इंटर लास्ट फोर डिजिट, आधार की आपको जो लास्ट फोर डिजिट हैं वो यहाँ पर फिल करनी होंगी। तो मैं दोस्तों यहाँ पर ये फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद जो आधार पर नाम है वो आपको यहाँ पर फिल करना है। मैं दोस्तों यहाँ पर आधार वाला जो नाम है वो फिल कर देता हूँ। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको ऑटोमेटिक कुछ डिटेल यहाँ पर दिखाई देंगे कि आपका ना, नाम दिखाई देगा। उसके बाद जो पैन कार्ड पर नाम छप कर आएगा, प्रिंट होके आएगा, वो नाम आपको यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों डेट ऑफ बर्थ लिखी हुई है, डेट ऑफ बर्थ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जेंडर लिखा हुआ है, जो भी जेंडर है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों ये जो चेक बॉक्स बने हैं वो चेक बॉक्स का ध्यान रखना है कि जिस भी कैटेगरी में जिसमें भी आप करेक्शन करवाना चाहते हो, जैसे मैं दोस्तों यहाँ पर पैन कार्ड में मेरी डेट ऑफ बर्थ गलत है तो मैं यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ सही करवाना चाहता हूँ। यदि दोस्तों आपका नाम गलत है तो आप नाम पर सेलेक्ट करें। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है डिटेल ऑफ पेरेंट्स से इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर father's name, father's name fill करना है। जो भी दोस्तों आपका फादर्स का नाम है वो फिल करना है। फिल दोस्तों उसी प्रकार से करना है। सर नेम जो लास्ट नेम रहेगा, फर्स्ट नेम और मिडिल नेम यहाँ पर फिल करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर ये फिल कर देता हूँ। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए मदर्स नेम आपको फिल करना है। यदि आप चाहते हैं मदर नेम ऑप्शनल है, फिल करना चाहो या नहीं दोस्तों कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है प्रिंटेड ऑन पैन कार्ड की किस पेरेंट्स का नाम आप पैन कार्ड पर चाहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने फादर पर क्लिक किया है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों एड्रेस कम्युनिकेशन लिखा हुआ है। आपको यहाँ पर जो रेडी रेजिडेंस बना हुआ है उस पर क्लिक करेंगे, जो चेक बॉक्स बना हुआ है इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको एड्रेस फिल करना है। एड्रेस फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कंट्री कोड है। कंट्री कोड जो इंडिया का कंट्री कोड है नाइन वन वो सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी इंडिया का कोड रहेगा मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑटोमेटिक आपको मोबाइल नंबर दिखाई देगा, मेल आईडी भी आपको दिखाई देगी। यहाँ पर देखो दोस्तों लिखा हुआ है मेंशन अदर पैन कार्ड। यदि दोस्तों आपके पास एक से अधिक पैन कार्ड हैं तो इस पर क्लिक करें और क्लिक करने के बाद उसका नंबर यहाँ पर फिल करें। ऑटोमेटिक दोस्तों वो दूसरा पैन कार्ड जो आपके काम नहीं आता है रिजेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट लिखा हुआ है उस पर क्लिक कर देते हैं।
नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको proof of identity, proof of address, proof of date of birth है, उसके बाद प्रूफ ऑफ पेन, ये सेलेक्ट करना है। यहाँ पर दोस्तों ज़्यादातर सभी लोग आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं, तो आप भी दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर दें। मैं यहाँ पर प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी दोस्तों आधार कार्ड सेलेक्ट कर देता हूँ, ये आधार कार्ड सेलेक्ट कर दिया है। प्रूफ ऑफ डेट ऑफ बर्थ में भी दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है प्रूफ ऑफ पेन, इस पर देखिए दोस्तों आप यहाँ पर कॉपी ऑफ पेन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, copy of PAN, allotment letter, no document. यदि दोस्तों आपके पास कॉपी ऑफ पेन है तो आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट करें। यदि आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप दोस्तों नो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करें। और दोस्तों यदि आपके पास कोई अलॉटमेंट लेटर है कॉपी ऑफ पेन का तो उसको सेलेक्ट करें। मेरे केस में दोस्तों यहाँ पर कॉपी ऑफ पेन है, इसको सेलेक्ट कर देते हैं। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन में देखिए दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हिमसेल्फ और हरसेल्फ आ जाता है, इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है डॉक्यूमेंट की संख्या कि आप कितने डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगाना चाहते हैं। जैसे आप आधार कार्ड और पैन कार्ड लगाना चाहते हैं तो दो डॉक्यूमेंट यहाँ पर लिख दें। आप यहाँ पर संख्या, दो डॉक्यूमेंट की संख्या सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद दोस्तों जहाँ से भी आप पैन कार्ड बना रहे हैं आप उसका स्थान लिख दें, प्लेस लिख दें। उसके बाद दोस्तों आपको अपलोड फोटो सिग्नेचर, फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके बाद आपको जो आधार कार्ड है उसकी पीडीएफ फॉर्मेट में कॉपी अपलोड करना है। यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है कि आप 50 के बी से अधिक का जो फोटो है वो अपलोड नहीं कर पाएंगे, 50 के बी से अधिक फ़ोटो नहीं होने चाहिए। किस प्रकार से आप अपलोड करेंगे, आप दोस्तों ऑलरेडी पहले से सेव कर लीजिए कहीं पर भी जहां से आपको आसानी रहे कि आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं दोस्त यहां पर सेलेक्ट कर लेता हूं। यहाँ पर देखिए दोस्तों प्लस का आइकन बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों हम ऑटोमेटिक जहाँ पर डॉक्यूमेंट हमने सेव कर रखे हैं उस पर पहुँच जाएंगे। मैंने दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ फ़ोटो और सिग्नेचर। दोस्तों मैंने यहाँ पर फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है ओपन, इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है अपलोड, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऑटोमेटिक यहाँ पर आपको फ़ोटो दिखाई देगा। ये दोस्तों फ़ोटो अपलोड हो चुका है। उसके बाद दोस्तों इसी प्रकार से सिग्नेचर भी यहाँ पर हम अपलोड कर लेंगे। तो मैं दोस्तों सिग्नेचर भी अपलोड कर लेता हूँ। ये सिग्नेचर दोस्तों मैंने अपलोड कर लिए हैं। उसके बाद दोस्तों आपको पीडीएफ फॉर्मेट में जो आधार कार्ड है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। तो आपको और दोस्तों हमने आधार कार्ड की कॉपी भी अपलोड कर दी है और नीचे लिखा हुआ है सबमिट, सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको अपना पैन कार्ड नंबर दिखाई देगा। सबसे ऊपर में नीचे लिखा हुआ है दोस्तों कि जो आधार के फर्स्ट एट डिजिट हैं वो यहाँ पर आप फिल करेंगे। तो मैं दोस्तों यहाँ पर फिल कर देता हूँ।
यहाँ पर दोस्तों आधार के आठ जो फर्स्ट आठ डिजिट है मैंने फिल कर दिया है। आपको यहाँ पर नेम एज पर आधार यहाँ पर आपका नाम दिखाई देगा। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको पूरी डिटेल आपकी यहाँ पर दिखाई देगी कि आप किस किस पे करेक्शन करवाना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने डेट ऑफ बर्थ पर क्लिक किया हुआ है, तो आप डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर मैंने क्लिक किया है। यदि दोस्तों आप किसी और चीज़ में करेक्शन करवाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर करेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद पूरी डिटेल आपको यहाँ पर दिखाई देगी, आप डिटेल देख सकते हैं, जो भी डिटेल है यहाँ पर आपको दिखाई देगी। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है एडिट और प्रोसीड। दोस्तों यदि आपको डिटेल में कुछ प्रॉब्लम दिखे या कुछ डिटेल आपकी गलत दिखे तो एडिट कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर मैं दोस्तों प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों ऑनलाइन पेन एप्लीकेशन, यहाँ पर आपको मोड ऑफ पेमेंट, पेमेंट करना है। आप दोस्तों यहाँ पर पेमेंट करेंगे, किसी भी प्रकार से आप दोस्तों यहाँ पर पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है online payment through bill desk, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से नेक्स्ट पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों एक चेक बॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज दोस्तों इस प्रकार से आपके सामने होगा। यहाँ पर पे कंफर्म पर क्लिक करेंगे। पे कंफर्म पर जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे आपको नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों आप किसी भी प्रकार से पेमेंट कर सकते हैं, net banking, credit card, debit card, QR code, wallet या यूपीआई। दोस्तों यहाँ पर बहुत ही आसान तरीका है क्यूआर कोड से पेमेंट करना, क्योंकि दोस्तों सभी लोग फ़ोन पे, गूगल पे, भीम यूपीआई का उपयोग करते हैं, तो क्यूआर कोड से आप आसानी से पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों सेलेक्ट your QR, यहाँ पर भीम यूपीआई सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। मेक पेमेंट पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपको एक क्यूआर कोड दिखाई देगा। आप दोस्तों क्यूआर कोड को स्कैन करके स्कैन करके आप पेमेंट करेंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं पेमेंट कर देता हूँ। दोस्तों पेमेंट हो चुका है, पेमेंट मेरे मोबाइल से कट गया है। नेक्स्ट पेज इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है, लिखा हुआ है कि एक मिनट तक लग सकता है, तो इसको रिफ्रेश नहीं करें और पेज को क्लोज भी नहीं करें, तो थोड़ा सा वेट कर लें। यहाँ पर पेमेंट होने के बाद दोस्तों इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपकी कुछ डिटेल दिखाई देंगी, बैंक रेफरेंस नंबर आपको दिखाई दे रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कंटिन्यू लिखा हुआ है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको दोस्तों टोकन नंबर है और कुछ डिटेल आपको पुनः दिखाई देंगी। थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद चेक बॉक्स बना हुआ है। चेक बॉक्स के बाद दोस्तों यहाँ पर ऑथेंटिकेट लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पर ऑथेंटिकेट पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पर देख लिखा हुआ है ओटीपी ऑथेंटिकेशन, जो आपका आधार में जो मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पर एक ओटीपी जाएगा। ओटीपी ऑथेंटिकेशन पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कुछ डिटेल दिखाई देगी और यहाँ पर जो ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर पर वो यहाँ पर आपको फिल करना है और फिल करने के बाद सबमिट कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर ओटीपी फिल कर दिया है। ओटीपी फिल करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों सबमिट पर मैंने क्लिक कर दिया है और नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन हो चुका है। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कंटिन्यू विथ ई साइन, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक जैसे ही करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर नेक्स्ट पेज इस प्रकार से दिखाई देगा। यहाँ पर दोस्तों आपको आधार नंबर फिल करना है। आधार नंबर फिल करने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पर आधार नंबर फिल कर देता हूँ।
सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों ओटीपी जो आपके अभी नंबर पर गया है, पुनः एक ओटीपी आएगा और उसको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर दोस्तों ओटीपी वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको पीडीएफ को खोलने के लिए जो फॉर्मेट दिया हुआ है आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। फिल में देखिए दोस्तों डे D D M M Y Y में आपको यहाँ पर फिल करना है। जो भी डेट ऑफ बर्थ है उसको रेगुलर में यहाँ पर दोस्तों आप फिल करेंगे। रेगुलर में दोस्तों यहाँ पर फिल करने के बाद ये पीडीएफ खुल जाएगी और इस पीडीएफ को आप दोस्तों सेव करके रख सकते हैं। यहाँ पर ओके करेंगे। ओके करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से ये पीडीएफ आपको दिखाई देगी। यहाँ पर देखिए दोस्तों इस पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों इसको सेव कर लें, क्योंकि ये इस पीडीएफ से ही आप दोस्तों स्टेटस चेक कर सकते हैं कि किस प्रकार से हमारा जो pan, pan card है वो क्या स्टेटस है वो चेक कर पाएंगे। तो दोस्तों इसको आप यहाँ पर डाउनलोड कर लें। दोस्तों मैंने यहाँ पर प्रिंट पर जाकर सेव पीडीएफ में इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। इस प्रकार से दोस्तों आप अपने घर बैठे ही अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से pan card correction कर सकते हैं किसी भी प्रकार से। तो दोस्तों आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी के लिए धन्यवाद।